वे गुरु देखे दोस्तों आज हम आपको बताने वाले हैं इस्टॉन डोर फ्रेंग पत्तर की चोगट के बारे में तो यह आप देखे हैं पत्तर की चोगट यह पांक डाहिने हैं यह चार तीन में हैं सिंगल मॉल्डिंग यह शाड़ी तेन इंची बाई डाहिन चीकी है सिंगल कताब यह उपर के दोके लिपकेंगे हैं यह पांक डाहिने डुबल कताब यह साड़ी चार इंची डाहिन ची सिंगल मॉल्डिंग यह बिना मॉल्डिंग की पांक इंची में और साइज अवलेबल है जो भी आप बूलोगे यह इस्टॉन रहसेदार रहता है जो तुका ब्राउन कलर चोबलेट रहता है यह विंडो के लिए है ग्रिल अंदर जो इस्टिन की रोड आती है वो फसानी के लिए होल किये हुए हैं इसमें फोर पेताब डबल पेताब पा यह पांचुए चर्व का दोर हैं लए मेर केलिए काम आता है यह ओक्राइज के लिए प्लकेर पांच दैसे का डबल का पांस तीम में सिंगल डबल का छे ड़य में सिंगल डबल में थिकनेस और विर्द की में बात कर रहा हूं इस इंची का भी बनता है देश ड़य में दस तिन यह टाई यह जय का है दिजैन का ताम इसके यह चार ड़ाई क्या है यह भी चार ड़ाई में है सिंगल पतार का इस तो इस यह जरी लगती है पतार की इसके मझून है जरी लगई है जरी की जो बीप होती है वादा इंची के रहती है और यह से गेरा ही उसकी रेटी है जो वो डेरिंग ची एक इची तीन सूट जितना आप जो रहेगा ओडर उसके साथ से ये इसका जरी मिपीगा आज अब पार का अब यह दोना तरफ से पिप साइग बनाव का है जैसे तीन फूर्ट चार पूप साद तीन फूप से तीन साथ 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 आठ जो भी आपको से उता है यह ग्लोग कुटिंग के लिए मसिन के लिए कहा रहे हैं यह स्लेव कटा हुआ है कुटिंग क्या वसले है कि टोटल रो मेट्रिल है जो जो पिर्की कदाना से पर्चेश करते हैं सब साइज में बीदा मीट टाइप का कल्डर रहता है इसका और जो डबल कतार है पांच इंशिक्यू इसमें फोर पेताब भी है यह जो विंडो के बीच में लगता है रोसंदान के लिए लगता है यह उपर खांचे देख के भी देते हैं यह विंडो के लिए है उपर निचे वाड़ा आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं इस भी यह नमर को इसमें बड़ी बलेड चलती है शिदा स्लेड करता है इसको बड़ी लोड़ीग है यह इसमें इसमयाद पन्रा बलेड चलती है अबड़ी आप इसमयाद पन्राप लोड चलती है अब तो यह अब्यूप का जो स्वाईज पन्राइंची को हैं तो दोस्तों आपको जान भी माल चाहिए, आप कॉंटेक्ट कर सकते हैं, पूरे इंडिया में कहीं भी आपको उच गुनत वाला, जो पूर इस्टान में माल ने लेगा, हाड वाला, यह मेरा विजिटिंग काड है, टेंक यू, गोल्य दोस्तों, आज हमाँ,